इसलिए मैं डिसंबर का ही वेट कर रही थी फाइनली मैंने ये वीडियो कर दिया एंड बहुत मुश्किल था बिकाज मेरी वैनेटी हमेशा मैस्टब होती है कभी योनो ठीक नहीं होती है सो अभी मैंने सारी चीजे क्लीन की एंड एर्रिफिंग वस्क्लीन सो अब मैंने सोचा कि इस इस राइट ताइम तो फिल्म दिस वीडियो बट बट वीडियो स्टाट करने से पहले अगर आप कमेंट सेक्शन में ऐसे कोई कमेंट जाने वाले हो कि यह वेस्टिंग यह मनी यह शुद जाने यह फिर ऐसे डाने वाले हो कि इस सो चीप मेकप कलेक्शन इससे तो अच्छा हमारा है कि यह चीप प्रड़क्स यूज करते हूं सो प्लीज प्लीज यह वीडियो बिल्कुल भी देखने की जरुवत नहीं है यह वीडियो है यह वीडियो यह फोर्सिंग यह पोती है यह शुदू बयाख नियुक्त वीडियो बाख इस तो कि जो सच में बेकप को बहुत पसंद कर थैए जो जैनिउनली मेरा मेकप कलेक्शन देखना चाहते है कि मैं कैसे प्रड़क्स प्रिफर करती हूं कैसे recommend करती हूँ and you just love makeup so welcome just welcome to this video start करने से पहले अगर आपने अब तक चानल को subscribe ने किया oh this side so red color के button and उसकी बाज़ो में bell बजा के चानल को subscribe कर दे इस वीडियो को like and share भी जरूर करना so अभी हम जल्दी से वीडियो start करते but don't mind my hair वो आज मेरा बिल्कुल भी नहीं सुनने के mood में seriously here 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 just ignore them and let's start the video start करते मैं अपना makeup यह से wardrobe में store करते हूँ like full नहीं and उसके बाज़ो में आपको यह दिख जाएगा इसमें मैं अपना पूरा makeup store करते हूँ so सबसे पहले हम wardrobe खोल के देखते है like यह वाला जो section है वो मेरा full of makeup है उपर and everything cloths वगे रहे है so हम वहाँ पर नहीं जाएंगे हम पहले left side से start करते है यहाँ पर आपको एक mirror मिल जाएगा यहाँ पर भी छोटे mirrors है then यहाँ पर है मेरे DIY सामान यह DIY contour blush gel liners सब DIYs है यह एक मेरा beauty blender है जो बहुत ही गंदा है then हम move on करते हैं यहाँ पर यह just a random stuff है यह है मेरा Maybelline master's contour kit यह थोड़ा सा break है इसलिए मुझे इसे काफ़ी अच्छे से रखना पड़ता है then मेरा vega का eyelash curler then आपको फिर से छोटा mirror मिल जाएगा यहाँ पर आप यह box देख सबते हो इस box को open करके यहाँ पर मैं अपने you know makeup brushes store करती हूँ और आपको यहाँ पर random puffs भी मिल जाएगे just random and makeup brushes यहाँ पर यहाँ पर बताना भूल गई थी यहाँ पर मैं अपना you know curling rod straightener hair dryer वगेरे सब यहाँ रखती हूँ यहाँ पर यहाँ पर फिर से यहाँ पर आ जाता है यहाँ पर मेरे सारे lip liners है जादा नहीं में पास यह lip liners है सब और इसके पीछे आप यह देख सकते हो यहाँ पर मैं अपने clutches clips वगेरे store करती हूँ यह वाले box में like these two are the box sorry for the nail paint मुझे टाइम ही नहीं मिल रहा है बिलकुल यहाँ पर मेरे सारे ब्लू ग्रीन यह सब काजल जै यह दो है आईब्रोपेंसल यह MN की आइब्रोपेंसल है यह ADS की है अले प्लाइन मैं आपको यहाँ पर मार्स लिप लाइन दिख जाएंगे देन टुलिप्स है कुछ यह मैं यहाँ नो ड्यूप कर डॉप है यह यहाँ पर मार्स के है देन गाजल में मे बेलीन अगयन मेबलीन देन दिस लॉरियल मैट मजीक काजल यहाँ पर लैकuję का ऐगो आठो ultimately दिख Baldi आपको यहाँ यह भड़ ब्रेंद यह बॉक्स है मेरा लाइनड का बॉक्स और यह पर आपके सारे लीक और लाइनर पेन लाइनर एक ही है मैं पास याकीना का बेकाओस मुझे लिक्विड लाइनर ज्यादा पसंद देन लिक्विड लाइनर में ब्लू हेवन आर्टेस्टो काजल लाइनर वॉटेवर है यह एडियस का है जो मैं जादा यूज नहीं करती और यह मेरा फेवरेट लाइनर है एन यह तीन लाइनर है यहां पर मेरे सारे मग्राप मिल जाएगे आपको सो यह का मसकाडन इस मेबलीन कलोसल यह रेवलोन का मस्करा है आप देख सकते हो रेवलोन लेकिन यह एमटी हो गया है फिर भी मैंने इसे सम्माल के रखा है काम आ सकता है देन यू गेट दिस ब्लू हेवन वाक फ्री मस्करा और यह तीनों एसंस के मस्कराज है यह अच्छे से यहाँ पे स्टोर हो जाते हैं सबसे पहले यहां पर cotton है मेरी सब जो भी लगती है makeup remove and all के लिए यहां पर लैक में रोस पाउडर है यही सिर्फ एक लूस पाउडर है करेंटली में पास देन यह blue heaven artist कॉमपक्त है यह लैक में absolute perfect radiance compact है सो यहां पर रखे में पास इतने ही compact नहीं है दूसरी जगह भी स्टोड़ है और यह में पास एक लौता setting spray है वो भी DIY वाला देन यहां पर आपको मेरे primers मिल जाएंगे इस इस मैलियो का primer blue heaven primer aloe vera gel और यह मेरा DIY primer है और यहां पर यह लिब बाम और यह moisturizer just randomly रखा हुआ है और यह वाला box आप यहां पर देख सकते हो लेट मी जिस्ट ओपन यहां पर आपको मेरे सारे lip balms मिल जाएंगे लाइक यह सारे lip balms नहीं है I have some more this all our baby lips this is boraline wadi herbals blue heaven then this is patanjali so this box है अभी हम move on करते हैं foundations पे so this is blue heaven x factor foundation this is blue heaven florina foundation यह blue heaven का ऐसी makeup base random foundation then this is also blue heaven oil free foundation and यह like my invisible finish foundation है यह uh maybelline fit me है यह essence stay matte foundation है यह dazzler का foundation है essence all about matte foundation यहां पे maybelline dream satin है mua skin defined foundation so यह मेरा पूरा foundation collection है मैं पास like my perfecting liquid भी है but I don't know वह कहां पे गया then हम move on करेंगे यह वाले drawer पे जहां पे भी मेरा makeup है थोड़ा बहुत and यह बहुत messy है so यहां पे मैं अपने combs and all रखती हूं यहां पे just random stuff है यहां पे मैं अपने kitchens रखती हूं then यहां पे आपको मिल जाएगे यह दो loose pigment जो एक Mac you know dupe है यहां पे यह दो loose pigments and shimmers है यहां पे मेरे सारे concealers है यह olivia pen stick then blue heaven pen stick यह essence का concealer है stay natural and stars cosmetics का concealer है यह वाला and then यहां पे आपको ponds की एक लोटी BB cream है यह में पास because मुझे foundation यूज करना ही पसंद है और यह मेरे DIY drawer divider जो की इतने कुछ अच्छे नहीं दिख रहे देन इस section में आपको यहां पे moisturizer जै यह nail paint remover है यह makeup remover है oil based है यह यहां पे DIY CC cream DIY BB cream then again यह एक moisturizer है मेरा favorite है नीवया का यह मेरा DIY compact है यहां पे मेरे सारे compacts है और यहां पे भी थे सो एक एक करके में आपको बताती हूं दिस फेस का compact then this is street wear compact यह prefix का compact मैंने यह आपके साथ share नहीं किया बट दिस is really nice compact यह आपको flip card से मिल जाएगा this is my favorite like one of my favorite compact बहुत ही अच्छा है और काफी अच्छा coverage जेता है यह L18 का compact यह रिमेल का और यह Maybelline super fresh white super fresh whatever one करेंगे this section पर सब पहले में ऊपर क्या क्या रखा यह मेरे नेलाट का box है जो मुझे gift मिला था अग्यान ही एक mirror है दैन यहां पे मेरे कुछ goggles है यह वाच है यहां पे कुछ lips you know nail pants है यह यह सी crystals है random मुझे पसंद है then these are all clips and everything यहां पे टियारा है बहुत सारे बिकोज टियारा मुझे बहुत पसंद है so I have bunch of them and then यहां पे मेरे पर्फ्यूम है यह एक पर्फ्यूम है और यह oriflame का डियो है यह eva का है this is just random जो में डेली वेर पर यूज करती हूँ वह ही यहां पर रखे हुए है and यह आप देख सकते हो इसमें मेरी सारी बुलेट lipsticks stored है and इसमें नीचे मेरी liquid lipsticks है so यह मैं आपको open करके बताती हूँ so this is my bullet lipsticks यह random है the club what is this the fashion factory की है यह then a bunch of L18 ones L18 matte then यह neckline की है then bunch of ADS lipsticks यह मैं पास काफी है मैंने पुरा set लिया था and this is the tips and toes which is probably closed then you get blue heaven x factor lipsticks then some random brands and this one is a lipstick which is two in one here you get a lipstick and liquid lipsticks so this is very interesting and this is just local brand I don't know I have and this is my eclotha lip crayon Mars का है and that's it some lipsticks अभी यह हटा के हम यह वाला box देखते है इसमें सारी liquid lipsticks है मेरी uh so you can see it यह है blue heaven की non transfer proof मैंने इसे packaging में रखा है because I want to review this then a bunch of personal lipsticks like बहुत है you know मैंने बहुत सारी पर्चेस की थी then यह सी random है local brand की है I don't like them but okay है kind of and then यह new मैंने लिए है ADS की lip matte lip glosses lip glosses नहीं liquid lipsticks से यह मैंने न्यू लिए Instagram store से मैं जल्दी इसका वीडियो बनाने वाली हूं and then यहां पर आपको यह wine lip glosses मिल जाएगे then you get this MN के lip glosses and these are the two lip glosses this is transparent and this is brown जो की बहुत ही वर्स्ट कॉलेटी के like seriously worst यह इतनी मेरी है matte liquid lipsticks like liquid lipsticks में अभी हम यह open करके देखेंगे अभी हम नीचे से स्टाट करते सबसे पहले यहां पर सारी मेरी jewelry is रख्य हुए jaeur jean यह यह एरिंग्स है मेरे और यह यहां पर मेरा पूरा skincare रख हुआ है I know it´s getting too much यहां पर यस्ट मुल्तानी मिठे है या की cream बहुत में स्क्रप्रस्अ मलीक यह लोशन हैं this is cleansing क्लिंजिंग मिल्क लोशन दें फेस्ट वाशे स्क्रव फेस्ट पैक एंड इस जिस्ट सम्हें अगें क्रीम है अगें पॉंच आपको हर जगह पॉंच दिख जाएगा इस विटामिनी कैप्सूल एंड मेरा एक पर्फ्यूम रखा हुआ है इस अगें माइ चलिंजिंग मिल्क एंड फेस्ट वाशेज वह शैंपू है बायाटिक का एंड बायाटिक का हैर फॉलिंग सिरम है तो अभी हम मूव ओन करते हैं यह मेकप वाले सेक्शन में सो सबसे पहले मैं आपको यह दिखा दू एमन की लिप ग्लॉसेज दू ट्रू लिप ग्लॉसेज है जो कि बहुत ही यह वज्ट कॉलेट tutti के इतने स्ठीकी है और इतने जाहिए इंड एड एड़ेस का मेक अपकेट है आपने से बहुत वीडेोज में देखा होगा दैन यह अग्या एड़ मेkप केट है यह भी है इसे आपने नहीं देखा होगा मैने कभी वीडेओ ने प्लुश ने किये इस सो यह ऐसे कुछ आता है मैं से जादा यूज ने करती हूँ बट यह स्टिल बहुत अच्छी कॉलिटी का है आपको यहां पर यह मिल जारेगा एक सिकेंड यहां पर मेरे ओल्ड एडियस के किट्स है जो भी मैं यूज ने करती हूँ यह भी ओल्ड है बट बहुत ही क्यूट है यह है मिस गूल्ड का मेकप किट लाइक आर्टिस्ट आइशएडोज यह है 48 आइशएडोज इस पर में एक फूल रिव्यू बनाना चाहूंगी क्योंकि मैंने इक इंस्टाग्राम स्टोर से लिया है यह बहुत ज्यादा अफॉड़ेबल है देन हम मूव आन करते हैं यह वाले सर्फ पर जहां पर मेरे हाईलाइटर सेंगल बलश्heas and everything है सो फॉर्स्ट मूव़ण करते है यह ओट भोग के किट पर डैनाय है यह बूख रैवंड डायमड ब्लश दैन यह एसंस का सिंगल ब्लश है दैन यह सिवान आश्म और लेक है निए ओड बॉख रैलटर है और यह बूख आइशाड़ोस है वो है यहा पर एक एसंस का मोनो आई एडियेस का है यह सो बस यह मैंसे एक कंटेनर में स्टोर करती हूं यहाँ पर रख देती हूं सारी चीज़े काफी से यूनो बेटर ली हैंडल हो जाती है यह होने के बाद यहाँ पर साइड पर आप देख सकते हो यह मेरे डेली वेर्स कांड ऑफ यहरिंग है जो मैं यहाँ यह मेरा DIY एरिंग होलडर है अगर आप चाहते हो तो मैं इस पर वीडियो बनाऊंगी एड यही स्था मेरा पूरा मेकप कलेक्शन जो इतना अच्छा भी नहीं है आपको यह मेरा मेकप कलेक्शन और स्टोरेज वीडियो अच्छा लगा होगा आपको कुछ स्टोरेज की टेक क्यार और बाए